कि यहाँ पर आपको अब्यश्राट्ष्टेशं पर आपको वोजन की भी व्युश्षा मिल जाएगी दुकाने देशकते हैं इधर आप यह बशीस्टेशन का ग्राउंड है एरिया है बस इस्टेशन पर ही मौझूद है बस इस्टेशन पर जैसे स्टार्टिंग पॉइंट प को एक्सप्लोर करने के लिए अगर हम सबसे पहले कोई आता है यातरी तो बस बस इस्टेशन ही देखना चाहता है कि अपनी जर्णी टाय करेंगे तो आज यहां से आपको राम मंदिर तक लिए कर जाएंगे और प्रॉसेस रहता है बस इस तेशन का वो सारी चीजे आपको बा पर जो फिरी भोजन की जो यहां पर व्याउस्था की गई है यहां पर देख सकते हैं विसाल भंडारे की व्याउस्था अध्याबस इस्टेशन पर आपको जैसा कि देखने को मिल रहा और बाकाईदी तरीके से यहां पर चेयर वगारे देखिए जैसे एक रस्टूरेंट होत है इतर देखिए बास इस्टेशन कितना नीट एंड क्लीन इस समय दिख रहा है पूरा का पूरा महोल जम चुका है इस बार और अलेक्ट्रिक बसों की बात करें तो एलेक्ट्रिक बसों की लाइने लग गई है उसी के साथ-साथ यहां पर जो पिंक आटो आया हुआ है कोई तो वहां पर जल रही है मैंने शुरुआत में दिखाया बंढ़ारे का भी आयोजन है उद्या का जो बस से जा सकते हैं तो वह सारी चीज भी दिखाएंगी वीडियो के माध्यम से चलते हैं दिखाते हैं बस जहां पर लाइन से लगी हुई है और किस तरीके का माहौल ह क्या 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 देखने को मिलती है कहीं जाकर अब फाइनली लगा कि यह हमारी एक बस सब्सक्राइब्स ज़ेशन के नाम से जाना जाता है और आज इसी घृष कासियत और मौर्टी दिखाने के लिए हम मौझष है फिर नगरी अवड बस इसे रव दोश्यों पर पूर पूरा आपको सीन दिखाएंगे कहां पर क्या चीज मिलेंगी फ्री में जो सेवा है उसको भी आपको दिखाएंगे और बस इस्टेशन के अंदर क्या क्या फैसेल्टी जैरूम वगैरा खाने पीने की जो बेवस्ता है पूरी दिखाएंगे अभी तो मैं ग्राउंड पर निक लग गई है और अधिया अधिया आपको दिखाएंगे की रूम के साथ यहां पर जो खाने पीने के दुकान है उन सारी चीज जो को भी एक्स्प्रोर करेंगे और काफी चीजें है भी बताने के लिए जो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं लेट नहीं करते हैं वीडियो क फुल देखेंगा एक एक जानकारी आपको देंगे और इधर देखिए अच्छुली हम लोगों की साथ जब भी मैं आपर आता हूं बस इस्टेशन पर आंधी तूफान हवाय काफी तेज चलती है एक और बार मैं दो तीन महीना हो गया वीडियो शूट किया था बस इस्टे तो इस तरीके का माहोल देखने को मिल रहा है बस इस्टेशन पर आफ्टार मंदिर के उद्खाटन के बाद और यहाँ पर देखिए यहाँ पर नया इंडिया का अपना ठंडा तो यहाँ पर यह एड वगयरा भी लगाय गये है तो इन सारी चीजों का माहोल यहाँ पर सीन देख सकते हैं और इधर यह दुकान है दुकान यहाँ पर ओपन है आप लोग कुछ खरी सकते हैं फास्ट फूड हो गयरा उसी के साथ साथ देखिए बस को पार्क किया गया है जो बसे टोट फूड जा रही है विगड़ जा रही है उनको बनाया भी जा रहा यह देखि इसका पूरा का पूरा जो देखिए यह सीन बदल गया है कांच वगरा जो है फूट गया था तूटा हुआ है यहाँ पर और यह बस एलेक्टिक बस इदा देखिए पूरा का पूरा सिष्टम डामज है यहाँ से हम अंदर कि और बगते हैं और यहां पर इंस्ट्रेक्शन वेटिंग रूम देखने को मिल जाएगा इस तरीके से बना गया है बस इस्टेसर को और रूम हो गयरा भी देख सकते हैं पूरा का पूरा और इसकी दूसरी छोर पर आपको लेके चलेंगे वहाँ पर दुकाने भी देखने को मिलेंगी तो उधर हम चलते हैं फिर दिखाते हैं आगी की वीडियो और यह वस के सामने इधर देखिए पूरा का पूरा राम लला जल्पान ग्रह यहां पर आपको आपको अध्या बस इस्टेशन का ग्राउंड है एरिया है तो यहां पर 24 गंटे कोई नो कोई आता रहता है देखिए अधिकारी लोगों की गाली यहां पर खड़ी हुई है और यहां पर आप लोग बस इस्टेशन के अंदर आपको यह सौप दुकान और खाने पीने की चीज़े देखने को मि लेगा तो काफी अच्छी बेवस्था दी गई है अध्या के बस इस्टेशन पर तो वीडियो जो है मैं काफी मिनमम पैमाने में मैं सूट कर रहा हूं कि आपको चार से पांच मिनट के वीडियो में पुरी की पुरी जानकारी मिल जाए तो अभी बस का कुछ और हिस्सा जो अगरबत्ती 108 फिट की आई हुई थी वो इस समय उसकी जो इस्थिती है इस समय देखिए अंतिन चरण पर चल रही है बस इस्टेशन पर ही मौजूद है बस इस्टेशन पर जैसे स्टार्टिंग पॉइंट पर आप अंदर आएंगे बस इसी समय आपको इस अगरबत्त ही का दरसन करने के मिलेगा और जो लोग आते हैं लोक पर लोग सब्से पहले हिंगा दे लिदा में आपको दोस्तों अगर आप सब 것을 संब्सक्राइब नहीं सब्ति के लिए जैसे गांप